Hello student, welcome to our channel CS engineering Gyan. आज के ट्यूटोरियल में बच्चों की बहुत डिमांड आई है कि आप कन्वर्जन के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमें बताइए। तो आज हम लोग कुछ टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, जिसमें हम लोग कन्वर्जन देखेंगे डिफरेंट टाइप के Number System को अनदर टाइप में हम लोग कन्वर्ट करेंगे, जिसमें आप Binary को Decimal में करना है, Decimal को Binary में करना है, या Binary को Hexadecimal, हेक्सा को Binary में करना है, Octal Binary, Binary Octal. तो इस टाइप के कुछ टेन क्वेश्चन हमारे इसमें हैं, जिसमें हम लोग long method and short method दोनों इसमें देखने वाले हैं। तो इसमें मैं आपको क्वेश्चन दूंगा, पहले आप खुद से ट्राई करिएगा, नहीं होगा तो आप यहाँ पर देखिएगा, अदरवाइज फर्स्ट आप खुद से टाइम लीजिए, पॉज करिए वीडियो को एंड then उसके बाद आप यहाँ पर सॉल्यूशन देखिएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, Binary को आपको क्या करना है, Decimal में कन्वर्ट करना है। एक Binary नंबर आपको दिया है जिसमें वन जीरो ट्रिपल वन जीरो आपका Binary है, जिसको आपको किस में कन्वर्ट करना है, Decimal में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले आप थोड़ा सा टाइम लीजिए इसको परफॉर्म करने के लिए, नहीं तो डायरेक्ट आप देख लीजिए यहाँ पर खुद से करिए, फिर इसके बाद सॉल्यूशन आप देखिए। तो इसका जो एक्चुअल आंसर आपका आएगा वो तो आएगा आपका 46, इसका आंसर जो है वो रिटर्न कर रहा है। तो इसमें जब आप Binary से Decimal में कन्वर्ट करते हैं तो आपका इसके राइट हैंड साइड से आप स्टार्ट करेंगे और ये आएगा टू की पावर जीरो बेस, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, टू की पावर फाइव, इस टाइप से आपका ये रिप्रेजेंट करेगा। आप क्या करेंगे, आप जीरो इंटू टू की पावर जीरो, वन इंटू टू की पावर वन, वन इंटू टू की पावर टू, वन इंटू टू की पावर थ्री, जीरो इंटू टू की पावर फोर, वन इंटू टू की पावर फाइव जब आप करेंगे और लास्ट में ये जो एक्चुअल वैल्यू आएगी इसको सम करेंगे तो ये आपका कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, Decimal में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आपका जो आंसर आया फोर्टी सिक्स आया। ये तो आपका है लॉन्ग मेथड। दूसरा आप इसे शॉर्ट मेथड से भी कर सकते हैं। तो शॉर्ट मेथड के लिए आपके पास code होता है, इसमें वन, वन से स्टार्ट करेंगे, one into two two, two into two four, four two into two four into two eight, eight into two sixteen, sixteen into two sixty, sorry sixteen into two आपका थर्टी टू हो जाएगा। ऐसे थर्टी टू इंटू टू आप करेंगे सिक्सटी फोर, देन वन ट्वेंटी एट, इस टाइप से आपका चलता रहेगा। ये टू टू मल्टीप्लाई आपको करना है। अब टोटल आपके यहाँ पर नंबर थे वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तो मैंने सिक्स तक का ही code लिया है, one two three four five six, six तक का ही code इसमें लिया हुआ है। तो अब आप code को लिखिए वन, ये जीरो है, ये वन है, ये वन है, ये वन है और ये जीरो है। अब जिसके नीचे वन है उसे आपको क्या कर देना है, ऐड कर देना है। तो क्या हो जाएगा, thirty two plus eight plus four plus two. तो टोटल आपकी जो वैल्यू आ गई इसमें वो क्या हो गया आपका thirty two plus eight forty, forty plus four forty four, forty four plus two कितना हो गया आपका फोर्टी सिक्स, ये रिटर्न कर देगा आपका एज अ Decimal. तो ये आपका शॉर्टकट मेथड है जिसमें आपको code जो होना चाहिए वो याद होना चाहिए। वन टू फोर एट करके आप इसको रिटर्न कर सकते हैं, टू टू आपको मल्टीप्लाई करना है। तो ये आपका पहला क्वेश्चन था। इसी वे में अब हम दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं। दूसरा क्वेश्चन है आपका, एक Decimal नंबर है जिसे आपने कन्वर्ट करना है Binary में।
तो Decimal को Binary में कन्वर्ट करने के लिए पहले आप थोड़ा सा टाइम लीजिए इसको परफॉर्म करने के लिए, नहीं होगा तो आप यहाँ देखिए Decimal को Binary में कन्वर्ट करना है तो आंसर तो इसका डायरेक्ट आपका ये आ जाएगा one zero one one zero one, but ये वर्क कैसे कर रहा है हम लोग इसको देखते हैं। तो सबसे पहले Decimal को आप लिख लीजिए यहाँ पर। जब भी आप किसी Decimal वैल्यू को दूसरे पार्ट में डिवाइड करेंगे तो उसके बेस से आप इसे क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो आपने यहाँ पर 45 लिखा है, 45 को आप क्या करेंगे, 2 से डिवाइड करेंगे। तो 2 2 जा 4 एंड 2 2 जा 4, 1 आपका रिमाइंडर बचा, 1 को आप नोट कर लेंगे। सेकंड 2 1 जा 2, 2 1 जा 2, यहाँ पर रिमाइंडर आपका 0 बचा। देन 2 2 5 जा 10, 1 आपका रिमाइंडर बचा, 2 2 जा 4, 1 आपका रिमाइंडर बचा है, 2 1 जा 2 एंड 1 आप 0 आपका रिमाइंडर बचा है। तो ये आपकी हो गई है एमएसबी, इसमें मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट ये रहेगी आपकी, और ये आपकी रहेगी एलएसबी, जिसको हम लोग बोलते हैं least significant bit. Then opposite में आप इसे लिखेंगे, एमएसबी से एलएसबी की तरफ आप जाएंगे तो क्या आएगा आपका 1 0 1 1 0 1, ये आपका Binary क्या हो जाएगा, इक्विवेलेंट हो जाएगा आपका लॉन्ग मेथड से। देन शॉर्ट मेथड की हम लोग बात करते हैं तो code ही आपको याद रखना है 1 2 4 8 16 32। अब 32 तक का वैल्यू, इसके बाद जो है 64 आएगा। 64 क्यों नहीं लिया हमने, क्योंकि वो 45 से आपका ग्रेटर हो जाता है, तो इससे नहीं लेना है, इससे लेस तक के code आपको लेना है। अब 45 किस किस को आपका ऐड करके आता है, देखिए 32 प्लस 8 कितना हो गया आपका 40, 40 प्लस 4 44, 44 प्लस 1 45 आपका हो गया। अदर जगह आप क्या कर देंगे, 0 कर देंगे, तो ये डायरेक्टली आपका किस में कन्वर्ट हो गया, Binary में कन्वर्ट हो गया। ये आपका शॉर्टकट मेथड है यूजिंग code. Code को यूज करके आप डायरेक्टली फाइंड आउट कर देंगे आप शॉर्ट मेथड से एज अ Binary कन्वर्जन। तो ये दोनों मेथड हो गए आपके Decimal को Binary में कन्वर्ट करना। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब आपको Binary को Hexadecimal में कन्वर्ट करना है। तो पहले आप खुद से परफॉर्म कीजिए, थोड़ी देर पॉज कीजिए इस वीडियो को। तो हेक्साडेसिम सॉरी Binary को Hexadecimal में कन्वर्ट करने के लिए आपके पास दो मेथड है। लॉन्ग मेथड है, पहले Binary को आप Decimal में कन्वर्ट करेंगे, देन उसके बाद आप इसे क्या करेंगे, Hexadecimal में कन्वर्ट करेंगे। तो पहला मेथड तो ये है कि पहले आप इसे Decimal में कन्वर्ट कीजिए एंड देन उसके बाद आप इस Decimal को किस में कन्वर्ट करेंगे, Hexadecimal में आप कन्वर्ट करेंगे। और दूसरा मेथड होता है आपका शॉर्टकट मेथड। Hexadecimal का जो code होता है आपका 1248 होता है आपका। 1248 से आपके ऑल Hexadecimal की वैल्यू जो होती है फाइंड आउट हो जाती है। तो आपको 4 4 का पेयर इसमें बनाना है। शॉर्टकट मेथड पहले हम लोग देख लेते हैं। तो शॉर्टकट मेथड में देखिए पहले 4 का पेयर आपने ये बनाया एंड दूसरे 4 का पेयर आपका ये बन गया है। अब इसको आप 8421 से अगर वैल्यू निकालें, 8421, ऐसे ही आप इसको भी लिख देंगे एट फोर टू वन। अब देखिए इसमें फोर टू वन के नीचे ऊपर आपका वन है तो ये four plus two six, six plus one seven, यानी इसका code सेवन आपका आ गया है। और इसमें आप देखें तो एट प्लस फोर आपका ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस वन कितना हो गया आपका थर्टीन, एंड थर्टीन को आप रिप्रेजेंट करते हैं इसमें डी से। तो ये डी सेवन आपका किसमें आया है, सिक्सटीन आपका Hexadecimal में कन्वर्ट हुआ है। ये आपका एज अ शॉर्ट मेथड है। देखिए इसका डी हो गया, इसका आपका सेवन आ गया, तो ये आपका डी सेवन सिक्सटीन में आपका रिप्रेजेंट हो गया। नहीं तो लॉन्ग मेथड में आप क्या करेंगे, वन टू code से four eight sixteen thirty two sixty sorry thirty two sixty four one twenty eight, one twenty eight. अब वन किस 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 के ऊपर है उसको आप ऐड कर देंगे तो वन ट्वेंटी एट के ऊपर है एक तो वन, दूसरा सिक्सटी फोर के ऊपर है वन, तीसरा सिक्सटीन के ऊपर है वन, देन फोर टू और one, four two six, six plus one seven, seven आपका हो गया। जब आप इनको ऐड करेंगे तो टू वन फाइव आपका ये किसमें Decimal में रिटर्न हो गया। नाउ अब आपको उसको Hexadecimal में कन्वर्ट करना है तो टू वन फाइव को आप, मैंने अभी बताया था किसी को भी आप Hexadecimal में Decimal को अगर Hexadecimal में कन्वर्ट करें तो आप सिक्सटीन से क्या करेंगे, इसे डिवाइड करेंगे। तो सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन कितना बचा आपका यहाँ पर फाइव, फिफ्टी फाइव हो गया। थ्री जा आपका कितना हो गया फोर्टी एट, और यहाँ पर रिमाइंडर कितना बच गया आपका सेवन बच गया है। थर्टीन को आप Hexadecimal में लिखते हैं डी। तो ये आपकी एमएसबी हो गई है, ये एलएसबी हो गई है। एमएसबी से एलएसबी की तरफ जाएंगे तो डी सेवन आपका Hexadecimal में रिप्रेजेंट आपका हो जाएगा। तो ये आपका Binary to Hexadecimal conversion है। नाउ नेक्स्ट है आपका Hexadecimal को अब आपने कन्वर्ट करना है Binary में। तो Hexadecimal को Binary में कन्वर्ट करना है तो इसके भी दो मेथड हैं, एक तो आपका शॉर्ट मेथड है, दूसरा लॉन्ग। लॉन्ग मेथड में वही, सबसे पहले आप इसे Decimal में कन्वर्ट करिए, फिर उस Decimal को आप किस में कन्वर्ट करेंगे, Binary में कन्वर्ट करेंगे। एक मेथड तो ये है। दूसरा मेथड आपका शॉर्टकट मेथड है। शॉर्टकट में क्या करेंगे, Hexadecimal का code वन टू फोर एट होता है आपका, वन टू फोर एट। तो वन टू फोर एट से आप एफ, एफ रिप्रेजेंट करता है आपका फिफ्टीन को। तो फिफ्टीन का code अगर आप निकालें तो eight plus four twelve, twelve plus one two fourteen, fourteen plus one fifteen, यानी एफ का जो code है वो आया आपका वन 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 वन, और थ्री का code आपका क्या आ रहा है जीरो जीरो वन वन, तो आपका आया जीरो जीरो वन वन। ये आपका इसका क्या है, Binary इक्विवेलेंट है। आप इन दोनों को हट, जीरो को हटा भी देंगे तो आपका ऑल वैल्यू जो है वन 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 आ रही है। ये शॉर्टकट मेथड से आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, जीरो जीरो वन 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 आपका ये है Binary. तो पहले Hexadecimal को Decimal में कन्वर्ट किया, देन उसके बाद उसे आपने Binary में कन्वर्ट किया। ये देखिए, सबसे पहले Hexadecimal को Decimal में कन्वर्ट करने के लिए आप क्या करेंगे, फिफ्टीन इंटू सिक्सटीन की पावर जीरो, थ्री इंटू सिक्सटीन की पावर वन, ये सिक्सटी थ्री आया। फिर इस सिक्सटी थ्री को आपने टू टू से डिवाइड किया तो आपके वन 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 ये आपका क्या हो रहा है, ये एज अ Binary इक्विवेलेंट आ रहा है। और ये आपका शॉर्टकट मेथड है, थ्री का Binary इक्विवेलेंट, सेवन का Binary इक्विवेलेंट, देन ये आपका Binary इक्विवेलेंट आपका हो गया है। नाउ नेक्स्ट है आपका Decimal को अब Hexadecimal में आपने कन्वर्ट करना है।
तो किसी भी नंबर को Decimal को किसी दूसरे फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है तो आप उस जो जिसमें कन्वर्ट करना है उसके बेस से आप इसे क्या करेंगे, डिवाइड आप कर देंगे। तो इसे पहले देख लीजिए आप खुद से, नहीं होगा तो आप देखिएगा। तो Decimal क्या है, 102 है Decimal, उसको Hexadecimal में कन्वर्ट करना है। तो क्या करेंगे आप, 102 को आपने 16 से डिवाइड किया, 16 सिक्स आपका 96 होगा, इसमें रिमाइंडर आपका क्या बचा, 6 बचा, और यहाँ पर 6 टाइम भी आपका ये गया हुआ है। तो ये आपकी हो गई एमएसबी, एमएसबी है, और ये आपकी क्या है, एलएसबी है। तो एमएसबी से एलएसबी की तरफ आप जाइए और इसको नोट कर लीजिए। तो 66 आपका 66 आपका ये Hexadecimal में कन्वर्ट आपका हो गया है। तो इस टाइप से आप कन्वर्ट करेंगे। ये आपका लॉन्ग मेथड से ही होगा, शॉर्ट मेथड से आप नहीं कर सकते हैं इसको। Decimal को किसी और में कन्वर्ट करना है तो आप लॉन्ग मेथड से ही करेंगे। नाउ नेक्स्ट, Hexadecimal को Decimal करना है तो भी आपका लॉन्ग मेथड ही यूज होगा, या पहले Binary में कन्वर्ट कर दीजिए, Binary को आप Decimal में कन्वर्ट कर सकते हैं, बट मेथड आपका लॉन्ग ही इसमें यूज होगा। तो Hexadecimal को Decimal में कन्वर्ट करना है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, Hexadecimal को Decimal में कन्वर्ट करने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर ये वैल्यू हो जाएगी 16 की पावर 0, और ये मल्टीप्लाई हो जाएगा 9 इंटू सिक्सटीन की पावर 1। तो ए, ए की वैल्यू 10, 10 इंटू सिक्सटीन की पावर 0 10, 9 इंटू सिक्सटीन की पावर 1 आपका 144 हो गया। तो वैल्यू आई आपकी 154, जो आपके किसके इक्वल है, 154 Decimal इक्वलेंट आपका हो गया है। तो इस टाइप से आप Hexadecimal को Decimal में क्या करेंगे, कन्वर्ट आप करेंगे। शॉर्टकट code मैंने यहाँ पर लिखे हैं, Hexadecimal 0 Binary Decimal क्या आप लिखेंगे, ये आपका रिप्रेजेंटेशन भी यहाँ पर डिनोटेड है। इसके बाद आता है आपका Octal को Binary Decimal में कन्वर्ट करना है। अब Octal को Decimal में कन्वर्ट करना है तो इसे भी आप शॉर्टकट मेथड से नहीं करेंगे, ये भी आपका लॉन्ग मेथड से ही होगा। तो Octal है आपका 74 Octal है, इसको कन्वर्ट करना है आपने Decimal में। तो किसी भी नंबर को Decimal में कन्वर्ट करना है तो उसकी पावर, ये 8 की पावर क्या हो जाएगा आपका 0, ये सेवन सॉरी एट की पावर 1 हो जाएगा। तो यानी वैल्यू आपके पास क्या आई, 4 इंटू एट की पावर 0 प्लस सेवन इंटू एट की पावर 1 आपका हो जाएगा यहाँ पर। तो 4 इंटू एट की पावर 0 यानी 1, 4 इंटू 1 4 आपका हो जाएगा, प्लस सेवन इंटू एट, सेवन इंटू एट आपका हो जाएगा 56। तो आप दोनों को ऐड करेंगे तो ये आपका आ रहा है 60। तो 60 आपका आंसर जो है वो रिटर्न करेगा इसमें आउटपुट में। देखिए ये आपका Decimal इक्विवेलेंट आपका हो जाएगा। यहाँ पर सॉल्यूशन भी है, आप इसको भी देख सकते हैं। तो 60 आपका इसमें रिटर्न होगा। नाउ नेक्स्ट है, अब Decimal को Octal में कन्वर्ट करना। इससे पहले Octal को Decimal था, अब Decimal को Octal में कन्वर्ट करना है। तो किसी भी नंबर को Decimal को दूसरे फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है तो इसके बेस से आप इसे डिवाइड करेंगे। तो यानी आपको क्या करना है, 56 को डिवाइड करना है किससे, 8 से।
एट का टेबल फिफ्टी सिक्स में जो होता है वो एट टाइम जाता है, तो एट एट जा सिक्सटी, सॉरी एट सेवन जा, एट का टेबल सेवन टाइम आपका जाएगा किसमें, फिफ्टी सिक्स में, फिफ्टी सिक्स आपका हो जाएगा, रिमाइंडर कितना हो जाएगा जीरो, तो ये आपकी क्या हो जाएगी इसमें एमएसबी और ये आपकी क्या हो जाएगी एलएसबी। मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट आपका सेवन है, लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट जीरो है, तो इसका अगर हम Octal इक्विवेलेंट की बात करें तो ये सेवन जीरो आपका क्या हो जाएगा, इसका Octal इक्विवेलेंट हो जाएगा। अगर आप यहाँ पर भी देखें तो आपका आंसर जो है सेवन जीरो है, जिसमें एट सेवन जो आपका फिफ्टी सिक्स है, जीरो आपका रिमाइंडर है, सेवन और जीरो को आप रिप्रेजेंट करेंगे इस टाइप से तो आपका सेवन जीरो ये रिटर्न करेगा आपका। नाउ नेक्स्ट है, अब है Binary को आपको कन्वर्ट करना है Octal में। तो यहाँ पर Binary को जब आप Octal में कर रहे हैं या Binary को किसी और फॉर्मेट में कर रहे हैं तो इसको आप लॉन्ग एंड शॉर्ट दोनों मेथड से कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसको लॉन्ग मेथड की अगर बात करें तो पहले आप क्या करेंगे, Binary को कन्वर्ट करेंगे किसमें, Decimal में, फिर उस Decimal को आप किसमें कन्वर्ट करेंगे, Octal में आप कन्वर्ट करेंगे। तो Decimal में कन्वर्ट करने के लिए आप one two four eight shortcut method ले सकते हैं, one two four eight sixteen thirty two sixty four, thirty two sixty four आप करेंगे तो वन किस किस के नीचे है आपका sixty four plus sixteen plus four plus two, तो इसको जब आप ऐड करेंगे six plus four ten fourteen fifteen sixteen, ये आ रहा है आपका एट्टी सिक्स, ये आ रहा है आपका Decimal इक्विवेलेंट। नाउ इसके बाद आप Octal में कन्वर्ट करेंगे तो आप Decimal को Octal में कन्वर्ट करने के लिए एट से डिवाइड कर देंगे। एटी सिक्स आपका आया, एट से आपने डिवाइड किया, एट वन जा एट, टेन टाइम आपका चला गया, सिक्स आपका रिमाइंडर बचा, एट का टेबल एट वन जा एट आपका आ गया है और यहाँ पर आपका बचा कितना टू। ये आपकी एमएसबी हो गई है, ये आपकी एलएसबी हो गई, एमएसबी, ये आपकी एलएसबी है। अपोजिट में आप लिखेंगे तो वन टू सिक्स आपका इस आंसर जो है वन टू सिक्स आपका Octal इक्विवेलेंट आपका ये रिटर्न करेगा। इसको आप डायरेक्ट भी देख सकते हैं, वन टू सिक्स आपका Octal ये इक्विवेलेंट आपका आ रहा है यहाँ पर। दूसरा शॉर्टकट मेथड से क्या है आपका, Octal में जब आप कन्वर्ट करते हैं Binary को, Octal का code होता है one two four, one two four मतलब तीन तीन का आपको पेयरिंग बनाना है, तो तीन का पेयर आपने एक ये बनाया, दूसरा पेयर आपका ये बना, तीसरा पेयर में वन है तो इसके आगे आप जीरो ऐड कर सकते हैं दो, यानी कोई वैल्यू थ्री है उसके आगे कितने भी जीरो ऐड कर दीजिए वो थ्री ही काउंट होगा। तो आपके पास देखिए one one zero, one one zero, one two four से आप निकालेंगे तो फोर टू सिक्स का code ये है, वन टू फोर से आप इसका भी निकालेंगे तो ये टू का code है और ये वन टू फोर से आप निकालेंगे तो वन का code है, तो वन टू सिक्स आपका क्या है, Octal इक्विवेलेंट आपका आ रहा है। तो ये शॉर्टकट मेथड भी है आपका। नाउ लास्ट क्वेश्चन है आपका, इसमें Octal को Binary में कन्वर्ट करना है। इसमें भी आपके दो मेथड हैं, पहले Octal को इसमें Decimal में कन्वर्ट करिए फिर Binary में आप कन्वर्ट कर सकते हैं, या दूसरा मेथड है आपका कि आपके पास Octal का जो code है वो वन टू फोर है, यानी शॉर्टकट मेथड की बात करें तो वन टू फोर है, वन टू फोर से आप थ्री का code निकालिए, थ्री का code क्या हो जाएगा आपका जीरो वन वन, यानी थ्री का Binary इक्विवेलेंट जो हो गया वो हो गया zero one one, and five का Binary इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा आपका वन जीरो वन, तो यहाँ पर वन जीरो वन आपका हो जाएगा। तो ये तो डायरेक्ट आपका मेथड हो गया, Binary आपका इक्विवेलेंट आ गया Octal का Binary. दूसरा लॉन्ग मेथड से आप क्या करेंगे, पहले आप Octal को किसमें करेंगे, Binary, Decimal में कन्वर्ट करेंगे। लॉन्ग मेथड से पहले इसको किसमें करना है, Decimal में कन्वर्ट करना है। तो कैसे होगा, 53 को Decimal में कन्वर्ट करने के लिए आप यहाँ पर क्या कर देंगे, 8 की पावर 0 और ये आ जाएगा आपका 8 की पावर 1। तो यानी यहाँ पर आ जाएगा 3 इंटू एट की पावर 0 प्लस 5 इंटू एट की पावर 1। तो कितना हो गया ये 3 इंटू एट की पावर 0 3, 3 इंटू 1 हो जाएगा प्लस फाइव एट जा फोर्टी, यानी ये आ गया आपका 43। अब इस 43 को आप क्या करेंगे, ये Decimal कन्वर्ट हो गया। अब इस Decimal को आप Binary में कन्वर्ट करिए, 43 को आप डिवाइड कर देंगे किससे, 2 से। जो रिमाइंडर बचेगा नोट करिएगा, टू टू जा फोर, वन आपका, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, वन रिमाइंडर आपका बच गया है। नेक्स्ट आप क्या करेंगे, टू वन जा टू, टेन टाइम आपका चला गया, वन रिमाइंडर आपका यहाँ भी बचा, टू फाइव जा टेन आपका हो गया, जीरो आपका बचा, टू टू जा फोर, वन रिमाइंडर आपका बच गया है, टू वन जा टू एंड ये जीरो हो गया। तो ये आपकी एमएसबी है, ये आपकी एमएसबी हो गई और ये आपकी क्या हो गई, ये आपकी एलएसबी हो गई, लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट हो गई। अपोजिट में लिखेंगे नीचे से ऊपर की तरफ, तो आपके पास आया 1 0 1 0 1 1। ये आपका इसका क्या है, Binary इक्विवेलेंट है। अगर आप इन दोनों को मैच करते हैं तो वैल्यू दोनों क्या है, सेम है। तो ये आपका लॉन्ग मेथड हो गया, पहले Decimal में कन्वर्ट करेंगे फिर उसे आप Binary में कन्वर्ट करेंगे। तो आप देख भी सकते हैं यहाँ पर शॉर्ट मेथड से क्रिएट किया है मैंने, लॉन्ग से भी आपको बता दिया। तो ये आपके डिफरेंट टाइप से कन्वर्जन थे आपके एक Number System को दूसरे Number System में कन्वर्ट करना, लॉन्ग एंड शॉर्ट मेथड। तो ये था आपका conversion of number system. Thank you student.